सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CLASS-8 Hindi NCERT Vasant book का CHAPTER-11 जब सिनेमानेबोलनासीखा। तो इसकी हमने जो फर्स्ट पार्ट था वो कर चुके थे, तो चलिए आइए सेकंड पार्ट शुरू करते हैं। आलम आरा का संगीत उस समय डिस्क फॉर्म में रिकॉर्ड नहीं किया जा सका। फिल्म की शूटिंग शुरू हुई तो साउंड के कारण ही इसकी शूटिंग रात में करनी पड़ती थी। आलम आरा का जो संगीत था वो डिस्क फॉर्म में नहीं रिकॉर्ड हो सका, नहीं किया जा सका था उस समय। और फिल्म की शूटिंग भी साउंड की वजह से क्या है, रात में करनी पड़ती थी। मूक युग की अधिकतर फिल्मों को दिन के प्रकाश में शूट कर लिया जाता था। जो मूक युग चल रहा था उस समय मूक फिल्मों का ज़्यादा मतलब प्रचलन था, तो उन मूक युग में अधिकतर फिल्में क्या थी, दिन के प्रकाश में शूट की जाती थी। और जबकि जो बोलने वाली स्वाक फिल्म थी वो रात में शूट की गई थी उस समय। मगर आलम आरा की शूटिंग रात में होने के कारण इन इसमें कृत्रिम प्रकाश व्यवस्था करनी पड़ी थी। जो अलग से आलम आरा की शूटिंग रात में हुई थी, इस वजह से जो कृत्रिम प्रकाश की भी व्यवस्था हमें करनी पड़ी थी। जो जैसे कि अगर प्रकाश में करते हैं तो हमें ना तो किसी टॉर्च की ज़रूरत होती है या फिर ट्यूबलाइट, किसी की भी चीज़ की। अगर हम रात में शूटिंग करते हैं तो हमें आसपास कैमरों के आसपास भी लाइट चाहिए होती है। जैसे कि हम शादी पार्टीज़ में देखते हैं जब फ़ोटो शूट होता है तो वहाँ पर बहुत सारी जो छतरियाँ लगी होती है, तो वहाँ पर बहुत सारी जो बड़ी बड़ी लाइट्स होती हैं उस तरह की लगानी पड़ी थी, उनकी भी व्यवस्था उन्हें करनी पड़ी थी। यही से प्रकाश प्रणाली प्रणाली बनी जो आगे फिल्म निर्माण का ज़रूरी हिस्सा बना बनी। यहीं से क्या प्रकाश प्रणाली यानी कि किस तरीके से उजाला करते हैं, प्रकाश करते हैं रात में भी, उस चीज़ की उस चीज़ की प्रणाली शुरू हुई जो कि फिल्म फिल्म निर्माण का एक हिस्सा बनी। आलम आरा ने भविष्य के कई स्टार और तकनीशियन तो दिए ही। अर्देशिर की कंपनी तक ने भारतीय सिनेमा के लिए डेढ़ सौ से अधिक मूक और लगभग सौ सवाक फिल्में बनाई। आलम आरा ने जो भविष्य था उसमें कई स्टार और तकनीशियन तो दिए ही। आलम आरा पिक्चर ने जो भविष्य था उसको बहुत सारे स्टार और तकनीशियन दिए थे। और अर्देशिर की कंपनी ने भारतीय जो सिनेमा था उसके लिए डेढ़ सौ तो डेढ़ सौ से ज़्यादा तो मूक फिल्म और लगभग सौ सवाक फिल्म बनाई थी। आलम आरा फिल्म अरेबियन नाइट्स जैसी फैंटेसी थी। जो आलम आरा थी वो किस फैंटेसी, कैसी फैंटेसी थी सी थी अरेबियन नाइट के नाइट्स के जैसी, जो अरेबियन नाइट्स होती है उसके जैसी जो स्टोरी है। एक फिल्म में हिंदी फिल्म ने हिंदी उर्दू के मेल वाली हिंदुस्तानी भाषा को लोकप्रिय बनाया।
फिल्म ने क्या किया, हिंदी उर्दू के मेल वाली, हिंदी उर्दू दोनों भाषाओं के जैसी एक जैसी जो भाषा थी हिंदुस्तानी भाषा, उसको लोकप्रिय, उसको ज़्यादा पसंद किया, लोकप्रिय बनाया उस पिक्चर फिल्म के लिए। इसमें गीत संगीत और तथा नृत्य के अनोखे संयोजन थे। इस फिल्म में क्या थे, गीत संगीत और नृत्य के अनोखे ही संयोजन थे, अनोखे ही मेल थे। फिल्म की नायिका जुबैदा थी। फिल्म की जो हीरोइन थी वो जुबैदा थी। नायक थे विट्ठल और जो हीरो हीरो थे वो थे विट्ठल। वे अब दौर के सर्वाधिक परिश्रमिक पारिश्रमिक पाने वाले स्टार थे। वे जो उस समय का दौर चल रहा था उसमें सबसे ज़्यादा मेहनती जो थे स्टार थे, पारिश्रमिक पाने वाले, पारिश्रमिक जो ज़्यादा लोकप्रिय भी थे और वैसे वो मेहनती भी थे, वो स्टार थे। उनके चयन को लेकर भी एक किस्सा काफ़ी काफ़ी चर्चित है। उनके चयन यानी कि जब उनका चयन हुआ था उसको लेकर भी एक किस्सा बहुत ज़्यादा चर्चा में आया हुआ था। विट्ठल को उर्दू बोलने में मुश्किलें आती थी। जो विट्ठल थे यानी कि फिल्म के हीरो, उनको उर्दू बोलने में मुश्किल आती थी। पहले उनका बतौर नायक चयन किया गया, मगर इसी कंपनी के कारण उन्हें हटाकर उनकी जगह महबूब को नायक बना दिया गया। पहले तो क्या थे, बतौर नायक उनका चयन हुआ था, मगर मगर उर्दू नहीं बोल पाते थे अच्छे से, उन्हें मुश्किलें आती थी। इस कमी के चलते उन्हें हटाकर मैं उनकी बजाय महबूब उस समय जो था उसको हीरो बना दिया गया था। विट्ठल फिर क्या थे, नाराज़ हो गए थे और अपना हक पाने के लिए उन्होंने मुकदमा तक कर दिया था। उस दौर में उनका मुकदमा मोहम्मद अली जिन्ना जी ने लड़ा, जो जबकि बहुत मशहूर वकील हुआ करते थे। विट्ठल मुकदमा जीते और भारत की पहली बोलती फिल्म में वो हीरो बने। उनकी कामयाबी आगे भी जारी रही, उनकी जो कामयाबी थी वो आगे भी जारी रही और मराठी और हिंदी फिल्मों में वे लंबे समय तक नायक और स्टंटमैन के रूप में सक्रिय रहे। जो मराठी जो पिक्चरें थी, फिल्म थी मराठी और हिंदी, उनमें भी वो लंबे समय तक हीरो और स्टंटमैन के रूप में सक्रिय रहे थे। इसके अलावा आलम आरा में सोहराब मोदी, पृथ्वीराज कपूर, याकूब, जगदीश सेठी जैसे अभिनेता भी इन सब ये सब अभिनेता भी मौजूद रहे, जो आगे चलकर फिल्मोद्योग के प्रमुख स्तंभ बने। यानी कि जो फिल्मों की ऐसी स्थापना हुई थी तो उनके भी प्रमुख स्तंभ बन गए थे। सो गाइस, ये था हमारी वीडियो का पार्ट सेकंड, पार्ट थर्ड देखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching.